नमस्ते सस्याकाल आदाप आप सबका मेरे यूटूब चैनल मैं और मेरी दुनिया में स्वागत है आज मैं आपको अपने साथ कहां कहां गुमाने वाली हूँ तो चलिए दिखाती हूँ तो आज सबसे पहले हम आए हैं चिरियों को दाना देने तो सुपे का वक्त है थोड़ा सा दान पुर्ने कर लेते हैं तो यहां बहुत सारे कबुतर आते हैं तो यहां हम दाना डालने आ गए थे दाना दे दिया था और अब हम रवाना हो गए हैं तो चलिए आज मैं आपको एक अनोखी चीज दिखाने वाली हूँ तो यहां मैं आयो अरियोम सबजी मंडी में और यहां पर मज़ेदार बात क्या है कि यह जो सबजी की दुकान है यहां पर कभी कभी महिने में एक या दो बार सबजीों की सेल भी लगती है तो आज यहां सेल है तो सस्ते भावों में सारी सबजी है तो देखिए 28 रुपे में केला, 50 रुपे में स्ट्रोबेरी, 90 रुपीज में कीवी है आप देखे यहां 8 रुपे की पत्ता गोबी, 8 रुपे कि लो पत्ता गोबी 8 रुपे में क्या मिलता है? 10 रुपे, 8 रुपे, 15 रुपे, 20 रुपे ऐसे सब्चियों के रेट है, सब चीजें यहां सस्ती है, सेल में है, तो देखिए, 10 रुपे किलो टमाटर और यह भी नहीं है, आप छाट के अच्छे वाले ले ले, यहां मैंने सब्ची ले ली, तो यह मेरी आपको दिखाना था, कि आपने भी कभी सेल में सब्चिया खरी द ले रहे हैं, देशी पपी ता, वह है 28 रुपे में, 7 रुपे में भी आलू थे, 8 रुपे किलो आलू थे और 10, 9 रुपे किलो आलू थे, पत्ता को भी मैंने दिखाई आपको 8 रुपे किलो, 10 रुपे किलो टमाटर, मतलब आप देखिए ने, यहां हर चीज भिल रही थी, तो सबजियां तो बहुत सस्ती थी, जो चीजें देखो, 20 रुपे तत में सारी सबजियां, किलो किलो वाली सबजियां थी, तो यहां मैंने सबजियां ले ली थी, और यहां सबजियां, देखिए मैंने कितनी सारी सबजियां ले हैं, तो आपको मैंने आज दिखाया कि सेल म सबजियां भी मिलती हैं चलिए अब चलते हैं आपको कुछ दूसरा दान पुर्णे करने अब यहां मैं आ गई हूँ गाई को गुड़ खिलाने तो यहां आज हमने सुबेच चिडियों को दाना खिलाया फिर सेल में हमने सबजी खरी थी और अब यहां पे गाई को हम गुड़ खिलाने आ गए बड़ा मुश्किल होता है इनको गाई को गुड़ खिलाना क्योंकि सारी गाई एक साथ आती है तो थोड़ा सा टिफिकल्ट हो जाता है तो चलिए मिलती हूँ आप से कल किसी और वीडियो में तब तक के लिए राम राम शंपा कैर अपना ध्यान रखियेगा